है दोस्तों डायरेट सोलर पैलेंट से विदाउड इंवर्टर विदाउड बैटरी लाइट पंक सब कुछ चलाने के लिए अल्लेड में एक वीडियो बना चुका था आज दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों बताऊंगा कैसे बहुत असान तरीकी से आप इस जो सोलर पै सबसे पहले बॉक्स के अंदर जो स्टेंड मिलता है तो छोटा वाला लेक्स को कुछ इस तरह से वरक दीजिए और उसके बाद जो बड़ा जो एंगल है उसका जो कैपसुल है को उपर की तरह रहेगा उसके बाद आप मैच कर लिजी होल को चैलन के साथ जो लेक्स है उनके की को टाइट कर दीजिए इस जो दो ना डाबलेंग लगाया है चैलन को लेक के साथ और की कुछ इस तरह से आप कर दीजिए तो बहुत ही सिंपल होता है दोस्तों आप खूद कर सकते हैं और उसके बाद आपको क्या करने पड़ेगे कि चैनल का जो इनर डारेक्शन होगा आउटर डारेक्शन की तरह अंदर की तरह इस तरह से रहेगा उसके बाद जो इंस्ट्रोलेशन है प्रूपा तरीके से जो माउंटिंग स्ट्रक्चर के उपर हम लोग जो पैनल है तो इस पैनल को हम लोग यहां पे रखेंगे तो बहुत आसान है और इसके लिए मैं आप वीडियो बना चुका था क्या प्रोजे क्या स्कॉन से तो दस नम्मर जो नाट बोल्ट का होता है तो उसको आप जो है इस तरह से टाइट कर दिए उसके बाद जो मीनी इंवर्टर है माइक्रो इंवर्टर जिसको कहते उसको भी आप यहां पे रखे उसको अलाइन्मेन करक कि घर का जो तरह होता है उनके साथ यह जो और रिकनेक्सिन करेंगे मीटर के साथ यह जो आप देख सकते क्यू केविल है जो दू हम लोगों जो प्लस और मायनास को जो पैनल शेहा गिःूपए उसको इनके साथ करेंगे जिँड़ो ऑंन पर जैसे इन से इंश्तलय कर दें अगर आपको जरुद भी हम लोग के लिए नहीं है तो इसके लिए लोग इसको टेप कर देते हैं उसके बद इसको भी हम लोग आउट पूट की तरुप यहांपे लगा देते पहले जो है बारा भॉल इन्पुट आपको वहां पे देना पड़े गा उसके बाद प्लस मैनस को उपर की वाग में लगाना पड़ेगा और एमसीवी को डाउनी रखिए और नीचे वाला हिस्सा जो मीटर के कनेक्शन घर के जो लोट कनेक्शन होता है वहां तक जाएगा आपका जो फाइप पिन हो घर का साकेट का तो उसके जाने के लिए यह जिए एक्सटेंडि के के सथ कनेक्शन करेंगे प्लास को प्लास मतलब पलासज और ऑनिगेटिव जो होता है बलागा जो होए प desde में तरह से इस अमसीं जहांप अपैंप ज्रूद करेंगे तो माइक्रों इंवर्टर का अपने देग लिया उपर का हिस्सा पर आपका जो है पॉजेटिव निगेटिव जो एसी मतलब सोलार पैनल से जो डीसी वह रहे वहां पर रहेगा और नीचे वाला हिस्सा जो एसी आउटपूट का माइक्रों बड़र का होगा तो उसके बाद जाकि यहां पर जो सही तरह से प्रोपर लिए ट्राइक के द्वार लगा देंगे ताकि जो बहुत ज़्यादा मौसम खराब हो यहां पर बार इस बार इस गिरे तो यहां पर कुछ एपक ना पड़ें से वी को उपर पानी बाद ना चला जाए उसके बाद नीचे हिस लेकर आ रहा हूं कि इस तरह से प्रोपर लिए इंस्ट्रोल कर पाएंगी एसी मोडिल को उसके बाद माउंटिंग स्टक्चर जो है उसको अगर जो ब्रीग होता है उसको भी सादा आपको फिक्ष्ट कर सकते यह पर ढ़लाई जिसको कहते है उसको भी आप जो है करके इसको कर सकते तो कुछ इस तरह से मैंने किया हूं टेंपरर रिदिखाने के लिए आप लोग को आप चाहे तो उसको प्रोपर लिए फिक्ष्ट करके आपको घर के लगा सकते तो एसी के विल को हम लोग लेके चलते हैं हम लोगा जो फाइप बॉक्स से उसके साथ और इने भी जो का लोड है सब ही अब देख पाएंगे बॉक्स के अंदर कुछ इस तरह से जो है आपको डिवाइस मिलता है इन पर इन भी करके नाम है इसका यह बहुत ही अच्छा होता है और दो आपको जो है और मिल जाता है जिसके में सब एंपियर बगरा चेक कर पाएंगे और यह इंस करने के लिए जो उसके भी जो उसके बार को उनड़ें को लोग नोग अच्छाधी सकने मता करेंगे तो चैनदर करने Cowśl के ने में प्लीए चैनल होता है दो लगा देंगे उसके बाद MCB के साथ हम लोग प्रोपले कानेक्शन करेंगे तो यहां का जो ओल मांटिंग श्टक्चर है इसको हम लोग जो के साथ सही तरह से फिट कर देंगे कुछ इस तरह से इसके बॉक्स के अंदर ही दूस्तों आपको सब कुछ मिलता है नाट वोल बगरा और जो होता है सब कुछ मिलता है तो कनेक्शन में प्रूपा तरीके सब को बारे किसे बताऊंगा तो विडियो को लास्ते देखते रहे औ और इसके मस्तब बिजली का बहुत ज्यादा कापत कर सकते है तो 6 इंची का दो स्मॉल ओय ले लेंगे उसके बाद एमसीवी के डिवाइस के साथ काने करेंगे तो क्या करता है कि सबसे पहले एक बड़ा बाला जो वैर होता है प्लास और माइनस रिगेटिव का 6 इंच का त पर प्लास वायर रहेगा और आपको जो लेट साथ पर ब्लैक वायर रहेगा मतलब नेगेटिव उसके बाद दो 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 ने जो छोटा वाला हिस्सा हम लोगों ने दिये थे तो प्लास का वह हम लोग जो है यहां पर और एक एमसी पर लगा देंगे कुछ इस तरह से उसका यहां पर सिंबल रहता है दोस्तों आप देख के वहां पर भी लगा सकते हैं और उसके बाद यहां पर देख सकते हैं दो मतलब मैं समझा देता हूं एक जो है प्रोटेक्शन करने के लिए अपका डीसी एमसी भी होता है और एक जो है एसी इमसी भी होता है देख सकते हैं य से तेक से बोई हो जाएगा इस तरह से कुछ जो हाइग उसके बाद को क्या करना पड़ों ला उयर होता है यहीं बीवाइस का जो उपर भаж साव लेट है पर होगा इहां पर आपको जो क्या हकन पड़एगी ब्लाक और जो नेगेटिव एइन उसको और उसके पास सेकेंड पूर्ट पे आपको जो है पॉजेटिव और को कनेक्शन करना पड़ेगा जिस तरह से मैं कर रहा हूं ऐसे आप कीजिए तो आप पे बहुत है असन तरह कर पाएंगे कुछ प्रूब्लम हो रहा है तो कॉमेंट करके ज़रूर बतना उसके बास सिटी स्कॉ कर अदर को प्लास माइनस का प्लास ओर को घुसाएंगे उसके मदद से आपको जो हैंक पेर वगणा को चेक कर पाएंगे और यह अंदर को सोलर ओयर का जो एरो के निशल बायर अटिशन होता है तो उसके मदद से हम लोग जो चेक कर पाएंगे अरो के निशन सबसेंगे तो कि तरह होगा तो तो इसके अंदर से जो होता है उसको गुजाएंगे उसके बात हैं जो होता है इसमसेडी को हम लोग ये यहां पर प्लास ही सबसकेड़ कॉपाइने के बात यहां पर पैको इसी नहींbasic 7 करना है करना पड़EMA करें कुछ इस तरह से आप कर सकते उसके बात जो लोग जो है पॉजेटिव को गुसाएंगे कुछ इस तरह से घर का जो लोट कानेक्शन होता है दोस्तों ठीक है तो हम लोग यहां पर कर देते हैं ताइकि लोट को भी हम लोग पता चले तो बहुत ही सिंपिल होता है दोस्तों अब खूद कर सकते हैं और वीडियो अच्छा लगते हैं लाइक कर दाना चलना तो जुरू सब सब करना तो देख सकते हैं हम लोग यहां पर लगा चुका हूं और उसके बाद उसी सेम वायर को लेके हम लोग जो है यह भी डिवास का य कि यहां पर जो वाइड वायर है उसको हम लोग ने उपर के हिस्ते से लगाया हूं और नीचे पे आपको जो ब्लू यह लगागा घर का लोट का ठीक है सिटी गॉल के अंदर से जो वायर को हम लोगों ने घुसाया हूं तो उस तरह से यहां पर फिटिंग हो जाएगा ठीक तो कुछ जो वायर होता है उसका जो एलाइनमेन है सही तरह से कर लेंगे बाद एसी केविल को ग्रीट पावर के साथ कनेक्शन करने के बारी आप आ चुका है तो उसको क्या करेंगे कि जो केविल हम लोगों ने लेके आया था तो एक कुछ इस तरह से यह भी सॉकेट भी आ और नेगेटिव नेगेटिव की तरह मैं आपको सब्सक्राइब करोंगा कि आपका घर का जो वायरिंग होता है आप एक बात जो है टेश्टर के देवारा चेक कर लेजे कौन सा साइट पे जो है हम लोग जो जा रहा है मतलब जो टेश्टर जो ग्लो कर रहा है उसके माद से लोगों की बोघ्त की तरफ तो किसित देग लेया बिद्धेन को सब्सक्तिक हैज भ Architect वाट यहां से ले लेगा चाहस सवाट जो मीटर से लिए इसका फाइदा होता है दूस्तों तो हम लोग यहां पर जो सिम्सिंबल लगा होता है कई कि उसी मोडल नीचे वी काम हो चुका है अब दूस्तों मोनेटारिंग करने के लिए आपको क्या करना पड़ेंगी और उस तो और एक चीज़ लाज में बता देने चाहता है तो पूरा वारेंग कानेक्शन फूल कानेक्शन एमसीवी को उठा देने से पहले मतलब सार्किट पूरा करने से पहले अगब पूरा चेक कर लिजी सही तरह से क्या हो दिया है कि नहीं और उसके बाद विजो कानेक्शन करों जयße चाहिए बाद Els दोश्तों मोलोग कानेक्शन छना पूरा हृब उसको धना पीसदेन के रिंगे my इसके मैस एहां पे जो है ग्रेट कर जो बिंग हो तो शके पास में जो सुई जेगा क्लिक करके हम लोग जो अजिए ऑपका जिए ने ने बल कर देंगे और आपका डिभाइश का या फिर घर का जबानेक्शन इसके बंद करके रखिए इसका खुद का वाई-फाइस से इसको टूटल काने करके सिट अप कीजिए ठीक है उसके बाद रिवोड लिदेखने के लिए आपको जो वाई-फाइप देना पड़ेगा तो सब्सक्राइब होता है उसको अपड़ो एडिवास का जो है रिसोर्स का अपड़ेट कर लेंगे ताकि इसमें जो माइको इन्वाटर का जो डिवास का सिर्याल लिष्ट हो आजाए उसके बात आपको कहा करना पड़ है कि फिर से इनवी डिवास में साथ इसको कानेक कर लेजे और यह प्रोपाली कानेक्ट हो रहा है देख सकते कुछ मिनिट तक ट जाएंगे वान पर जाएंगे जीरो करेंगे उसके बाद इसका मॉडल नमबर आप पहुच करका भी पढ़ सकते और यह पर जो है कानेक्टिंग होना माइक्रो इन्वाटर स्टार्ट कर देगा यह डिटीश स्कैन कर रहा है और हम लोग को जो डिवाइस है वो डिवास मिल यहां पर ठीक आप देख सकते हैं तो चलिस तो अब हम लोग चलते पीसी पे और रिमोनली इसको कनेक्शन करने के लिए अपको जो अपका घर का जो वाइपाई है मैं दूस्तों मेरा जो बोको डिवाइस है उसके साथ मैं इसको कनेक्शन कर रहा हूं आप जो फास्ट जाने के बात अब कुछ करना पड़े है कि अब चाहिए तो पहुचकर को इपसाट का भी जो है लिखा पर सकते हैं उसके बाद जो करेंशल अब ने दिये थे उसी सीम करेंशल को जो एप में दिये थे देके लोग इन कर लेजे उसके बाद सिस्टेम एक्टिप पे अब सेवेंटी डे मतलब सेवेंटेस का नेक्ष्ट मंद का टूड़े का इस मंद का और लाइफ टाइम का यह सब कुछ दूस्तों यहां पर कितना तायर हो रहा है यहां पर देख सकते दिखा रहा है और लूंशल का इसी मोड़ अच्छा होता है डोट तो डिसक्प्शन ल कर सकते हैं मेरे को भी बोल सकते में आपको जरूर खुरूर अब देख सकते कितने जगा प्योगा पेशल लगा चुका है तो कुछ सबहर हो तो मेरे को कमेंट i be got करने